जय हिंद दोस्तों, स्टार्ट करते हैं pipe and cistern का लेक्चर नंबर 10 और ये हमारा मिसलेनियस क्वेश्चन का सेकंड पार्ट होगा। आज के लेक्चर का फर्स्ट क्वेश्चन देखो, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। इसमें कहता है 15 buckets of water can fill a tank such that capacity of each bucket is 21 litre। यानी कहता है एक बाल्टी है, बकेट का मतलब बाल्टी, और जिसके अंदर 21 लीटर पानी आ सकता है, और ऐसी ऐसी 15 बाल्टी को, 15 बकेट्स को अगर हम किसी टैंक में डाल देना तो वो टैंक पूरा भर जाएगा। आप ये बताओ, पहले मैं अगर इस क्वेश्चन को बेसिक से सोचूं तो यहाँ से क्या मैं इस टैंक की कैपेसिटी निकाल सकता हूँ? कैपेसिटी का मतलब इसकी आयतन, यानी कि इसमें कितना पानी आ सकता है। आप कहोगे जी 15 बकेट लगती है इसको भरने में और एक बकेट में 21 लीटर पानी आता है, यानी कि पूरे टैंक के अंदर इतने लीटर पानी आता है। ये तो आप समझ गए। अब ये कहता है क्वेश्चन में सेकंड पार्ट में, how many such buckets are needed. अब कितनी बाल्टियों को इस टैंक को भरने के लिए जरूरत पड़ेगी if capacity of each bucket is reduced to 7 litres। अब हर एक बकेट की कैपेसिटी पहले कितनी थी, 21 लीटर थी। अब उसकी जगह हम 21 लीटर वाली बाल्टी की जगह छोटी छोटी बाल्टी ले आए जिसकी कैपेसिटी कितनी है, 7 लीटर। तो कितनी बकेट की नीड पड़ेगी, यानी कि कितनी बार बाल्टी हमारे को भर के वो डालनी पड़ेगी। तो आप ये बताओ, 21 लीटर की जगह अगर हम 7 लीटर की बाल्टी ले आए तो फिर यानी कि 3 बाल्टी, जो पहले अगर एक बाल्टी काम करती थी ना, वही अब 3 बाल्टी को लगाना पड़ेगा, है ना। तो यानी कि ट्रिपल हो जाएगी। तो 15 × 3 45 इस क्वेश्चन का क्या आएगा आंसर। या आप ऐसे सोच लो, पूरी टैंक की कैपेसिटी इतनी है, है ना, और एक बाल्टी की कैपेसिटी कितनी है, 7 है, तो नंबर ऑफ बकेट्स आ जाएगी ना, ये कितनी आएगी आपकी 43 45 बकेट्स। इस क्वेश्चन का क्या आएगा आंसर आएगा। तो ये तो था बिल्कुल बेसिक चीज। अब मैं आपको बताता हूँ कि ओरली इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व कर सकते हो। देखो, 15 बकेट की जरूरत पड़ती है अगर कैपेसिटी कितनी है, यहाँ पे क्या लिख लो आप, कैपेसिटी लिख लो, ठीक है। एक बाल्टी से आप 21 लीटर पानी डाल सकते हो और अब डाल सकते हो सिर्फ कितना, 7 लीटर पानी। तो इसके लिए 15 बकेट्स की जरूरत पड़ती थी आपको, कितने बकेट्स की, 15 की। अब अगर छोटी छोटी बाल्टी डालोगे तो बकेट्स ज़्यादा लेनी पड़ेगी आपको, है ना। कितनी, ये इसका कितना है बताओ, 3 से डिवाइड किया गया है तो यहाँ पे 3 से क्या कर दो इसको मल्टीप्लाई, यानी कि अब आपको 45 बार इस बाल्टी को भर भर कर उस टैंक के अंदर डालना पड़ेगा, तब ये टैंक पूरा भर पाएगा। एक क्वेश्चन के अंदर इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूँ, कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। Reduced to 7 litre, reduced to 7 litre का मतलब होता है कि उस बकेट की कैपेसिटी जो पहले 21 लीटर थी ना, उसको घटा के 7 कर दिया गया है। 7 से घटाया नहीं गया है बल्कि घटा के 7 कर दिया, यानी कि 14 लीटर की कैपेसिटी उसकी घट गई, ठीक है। अगर 7 लीटर से घटाया जाता तो लिखा जाता बाय 7 लीटर, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, 2 7 लीटर। दोनों के अंदर क्या होता है, दोनों में डिफरेंस होता है। 2 का मतलब घटा के 7 तक ले आए, बाय का मतलब होता है 7 से घटा दिया, यानी कि पहले मान लो 20 थी, 7 से घटाने का मतलब 20 में से 7 घटा दिया, 13 रह गई, ठीक है। ऐसी चीजें आपको पता होनी चाहिए।
ये भी ऐसा ही क्वेश्चन है, देखो इसमें क्या कहता है, 10 बकेट की जरूरत पड़ती है एक टैंक को भरने में, जब हर एक बकेट की कैपेसिटी कितनी है 14 लीटर। अब हर एक बकेट की कैपेसिटी को हमने 7 लीटर कर दिया, तो सीधी सी बात है 14 से 7 कर दिया है ना कैपेसिटी, तो नंबर ऑफ बकेट्स पहले 10 थी, अब कितनी है, डबल लगेगी है ना, क्योंकि ये 2 से डिवाइड किया गया है तो बकेट डबल चाहिएगी, यानी कि 20 बकेट्स इस क्वेश्चन का क्या है आंसर आ जाएगा। तो ये तो थे बकेट वाले दो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन। जो मैं इस लेक्चर के अंदर आपको मेन कराऊंगा ना चीज, वो है आपका कंसेप्ट ऑफ डायमीटर, और बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चों को समझने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, लेकिन आज 25 से 30 मिनट का ये लेक्चर देख लेना, आपको इन क्वेश्चंस को ओरली सोल्व करना मैं सिखा दूंगा। देखो पहले मैं आपको बिल्कुल बेसिक बताता हूँ। जैसे आपने पानी की पाइप देखी है, आपके घर में टैप लगे होते हैं, टूटी लगी होती है, उसमें आप पानी की पाइप देखते हो। ये जो पानी की पाइप होती है ना, ये किस शेप में होती है, सिलेंडर की शेप में होती है, है ना। इसकी शेप क्या होती है, सिलेंड्रिकल होती है, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, बेलन, सिलेंडर, और सिलेंडर को हिंदी में बोलते हैं बेलन। और आपने छोटी क्लासों में 8th class से लेके आप पढ़ते आए होगे सिलेंडर की वॉल्यूम हम कैसे निकालते हैं, सिलेंडर की क्या निकालते हैं हम, वॉल्यूम। ये क्या होती है, रेडियस, और ये क्या होती है, इसकी हाइट होती है। हाइट कह लो या इसकी लेंथ कह लो, एक ही बात है, ठीक है। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है सिलेंडर का, आपको सब पता है, पाई are square H होता है। क्या होता है आपका, पाई are square H, ये सिलेंडर की वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है। अब मान लो मेरे पास है ना दो पाइप है, एक तो ये ऊपर वाली और एक ये पाइप है, एक ये पाइप है। इस पाइप में और इस पाइप में फर्क पता है क्या है, सिर्फ इतना ही फर्क है कि दोनों की लेंथ तो सेम है, है ना, हाइट तो क्या है दोनों की मान लो सेम है, सिर्फ फर्क है इनकी रेडियस का। फर्क किसका है, इनकी रेडियस का। इसको मैं कैपिटल आर मान लेता हूँ, कैपिटल आर। इसकी रेडियस कितनी है मान लो, ये रेडियस है मान लेते हैं 1, और ये रेडियस है मान लो कितनी 2, मतलब कि डबल है, मैंने ये मान लिया, ठीक है। तो इसकी वॉल्यूम कितनी होएगी, देखो पाई आर की जगह 1 लिख दो और इंटू एच, तो कितना आ गया आपका, पाई एच आ गया। इसकी वॉल्यूम कितनी होगी, फॉर्मूला तो वही होगा पाई are square H, लेकिन आर की जगह कितना आएगा 2, तो 2 का स्क्वायर यानी कि 4 पाई एच आ गया। आप मेरी बात समझ रहे हो, कितना आ गया आपका 4 पाई एच। अच्छा दोनों की वॉल्यूम का रेशियो बता दो अब, ratio of volumes, ratio of volumes, यानी कि ऊपर वाले की वॉल्यूम कितनी है पाई एच और नीचे कितना है 4 पाई एच, पाई एच से पाई एच कट गया, रेशियो कितना आ गया 1:4। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, देखो वॉल्यूम का मतलब क्या है कि इसके अंदर कितना पानी भरा हुआ है, इसके अंदर कितना पानी भरा हुआ है। इसमें तो मान लो 1 लीटर पानी भरा हुआ है और इसमें कितना पानी भरा हुआ है बताओ, 4 लीटर पानी भरा हुआ है, ठीक है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ बात कि जो इनकी वॉल्यूम का रेशियो होता है ना, अगर हाइट क्या हो दोनों की सेम, मैं क्या कहना चाहता हूँ आपको, if heights are same, If height is same, दोनों पाइप की हाइट क्या है, सेम है, लेंथ सेम है, तो इनकी जो वॉल्यूम का रेशियो होगा यानी कि रेशियो ऑफ वॉल्यूम्स, वो किसके इक्वल होता है बताओ। देखो इनकी रेडियस कितनी थी बताओ आप मेरे को, इसकी रेडियस थी 1 और इसकी रेडियस थी कितनी, 2, तो इनकी जो वॉल्यूम का रेशियो होगा वो r square ratio r square, यानी कि छोटी आर यानी कि 1 1 का स्क्वायर और कैपिटल आर यानी कि दूसरे वाली पाइप की रेडियस 2 स्क्वायर, तो 1:4। और यही तो देखो वॉल्यूम का रेशियो आया था। तो मेरे कहने का मतलब आप समझ जाओ, इनकी वॉल्यूम का रेशियो जो है ना, इनकी रेडियस की रेशियो के स्क्वायर के इक्वल होता है। समझ गए आप मेरी बात, रेडियस की रेशियो के स्क्वायर के इक्वल होता है। क्यों? क्योंकि दोनों की हाइट क्या है, सेम है। अब आप मेरी बात यहाँ पे पॉइंट नंबर 2 नोट कर लो, ध्यान से सुनो, जहाँ पे बच्चे मिस्टेक करते हैं। मैं कहता हूँ दो पाइप है, दो पाइप है अपने पास और दोनों की शेप क्या है बताओ, सिलेंड्रिकल है, वही जो पीछे मैंने पाइप बनाई थी, ठीक है। इसका मैं डायमीटर कहता हूँ कितना है, मान लो 5, इसका डायमीटर है 10 सेंटीमीटर और दूसरी पाइप का जो डायमीटर है वो है मान लो कितना, 5 सेंटीमीटर, ठीक है, वो कितना है 5 सेंटीमीटर। आप बस मेरे को ये बता दो इनके डायमीटर का रेशियो कितना हो गया, ratio of diameters, ratio of diameters कितना हो गया, 10:5, यानी कि 5 पे काट दो, 2:1, यानी कि मैं कहता हूँ पहली पाइप का जो डायमीटर है ना वो डबल है किससे, दूसरी पाइप से। अब मैं आपसे ये पूछूं कि रेशियो ऑफ रेडियाई, रेडियस का प्लूरल होता है रेडियाई, त्रिज्या है ना, त्रिज्याओं का अनुपात क्या आप कोई बता सकते हो, त्रिज्याओं का अनुपात कितना होगा? अब बच्चे इसमें सबसे ज्यादा मिस्टेक करते हैं, ठीक है। आप मेरे को ये बता दो बस, पहले इसकी त्रिज्या कितनी होगी, अगर डायमीटर 10 है तो रेडियस कितनी होगी, 10/2 है ना, और अगर इसकी डायमीटर 5 है तो रेडियस कितनी होगी, 5/2। आप मेरे को ये बताओ, अपने को जब रेशियो निकालना होता है तो एलसीएम तो हम छोड़ ही देते हैं ना, हटा ही देते हैं 2 को, तो वही 10:5 यानी कि 2:1, और यही 2:1 किसका था, डायमीटर का, और यही 2:1 किसका है आपका, रेडियस का। तो मैं आपसे सिर्फ ये पॉइंट लिखवाना चाहता हूँ कि जो रेशियो डायमीटर का होता है ना, रेशियो ऑफ डायमीटर्स, वही रेशियो किसका होता है, रेडियस का होता है, ठीक है। मैंने प्रूव करके आपको बात बता दी है। तो क्वेश्चन में चाहे डायमीटर का रेशियो गिवन हो चाहे रेडियस का रेशियो गिवन हो, आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना। आपको ये मानना है कि दोनों का एक ही मतलब है, जो रेशियो रेडियस का होता है वही किसका होता है, डायमीटर का होता है, ठीक है। अब आपको मैं क्वेश्चन के थ्रू करवाता हूँ, देखो कितने आसान क्वेश्चन बन जाएंगे आपके ये देखो फर्स्ट क्वेश्चन, इसमें कहता है the diameters of 3 pipe are 1, 2 and 3 centimetre. मैं तीन पाइप को नाम दे देता हूँ ABC और यहाँ पे लिखता हूँ इनके क्या डायमीटर्स 1, 2 और 3। ये क्या है, इनके डायमीटर का रेशियो है। कहता है the quantity of water flowing through a pipe, यानी कि इन पाइपों के अंदर क्या भरा हुआ है, पानी भरा हुआ है, ठीक है। या इनको जब एक टैप के अंदर लगा दिया जाता है तो इनसे क्या निकलेगा, पानी बाहर निकलेगा। और पानी जो किस रेशियो में बाहर निकलेगा वो दे रखा है, varies directly as the square of its diameter. ये लाइन आपको हर क्वेश्चन के अंदर लिखी मिलेगी, यानी कि इनके डायमीटर का जो स्क्वायर है ना उसके रेशियो के अंदर इनसे पानी बाहर निकलेगा। और मैंने अभी तो आपको बताया था पीछे कि हाइट मान लो सभी Pipes की सेम है, उनकी वॉल्यूम किसके इक्वल होती है बताओ, पाई इंटू are square है ना। और आर मान लो अलग अलग है, एक की R1 है, एक की R2 है, एक की R3 है, तो इनकी जो वॉल्यूम का रेशियो होगा वो किसके इक्वल होगा, पाई से पाई तो कट जाएगा, यानी कि R1 square, R2 square और R3 square, यानी कि तीनों की रेडियस के स्क्वायर के इक्वल है ना, रेडियस के स्क्वायर के इक्वल। और मैंने कहा था चाहे रेडियस का रेशियो ले लो चाहे आप डायमीटर का रेशियो ले लो, बात तो क्या होती है, बराबर ही होती है। अब देखो कहता है इनसे जो पानी बाहर आएगा, यानी कि ये पाइप जो पानी बाहर निकालेगी उसको हम क्या बोल देते हैं, एफिशिएंसी बोल देते हैं, ठीक है, कार्यक्षमता। यानी कि इन पाइपों का काम है पानी को बाहर निकालना, और वो किस रेशियो में बाहर निकलेगा, इनका जो भी डायमीटर या जो भी रेडियस है उनके स्क्वायर के रेशियो में, ठीक है। बस यहाँ पे मैं यही बात आपको समझाना चाहता था, और ये आने वाले 7-8 क्वेश्चन में मैं सिर्फ यही चीज बार बार यूज करूंगा, ठीक है। कहता है if the pipe with 3 centimetre diameter, यानी कि ऐसी पाइप जिसका डायमीटर कितना है 3 सेंटीमीटर, यानी कि इस पाइप की बात कर रहे हैं, वो पूरे टैंक को 42 मिनट में भर सकती है। तो बताओ तीनों पाइप मिलकर उस पूरे टैंक को कितने मिनट में भर पाएगी। देखो अब ये क्वेश्चन पता है क्या बन गया, अब मैं आपको ये क्वेश्चन अलग ही शेप में चला गया। ये 3 पर्सन है, ये क्या है, 3 पर्सन है ABC, और इनकी एफिशिएंसी का रेशियो कितना है 1, 4 और 9। और मैं आपको ये कह दूं कि ये वाला पर्सन एक काम को 42 डेज में कर सकता है, तो बताओ तीनों मिलकर, ऑल 3 टुगेदर, तीनों मिलकर इस काम को कितने दिन में करेंगे। तो क्या आप ये क्वेश्चन सोल्व नहीं कर सकते? ये तो बच्चों का खेल हो गया, ठीक है। अब मैं क्या कहता हूँ, इसकी एफिशिएंसी कितनी 9 और टाइम कितना लगता है इसको 42 डेज, यानी कि इतना काम रहा होगा, ठीक है। और तीनों की मिला के एफिशिएंसी कितनी है 14, तो 9 इंटू 42 अपॉन में 14, यानी कि 27 डेज, 27 दिन लगते। अब ये वही तो क्वेश्चन है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, आप इस क्वेश्चन में यही तो कहता है कि इस पाइप को काम करने में यानी कि पूरा टैंक भरने में 42 मिनट लगती है, तो बताओ तीनों जब मिल जाएगी तो कितना टाइम लगेगा। तो अपना आंसर कितना आएगा, इसकी एफिशिएंसी को टाइम से क्या कर दो मल्टीप्लाई, ये क्या होता है टोटल वर्क होता है ना, एफिशिएंसी को टाइम से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या होता है, टोटल वर्क होता है, और तीनों की एफिशिएंसी से डिवाइड कर दो। क्यों? क्योंकि हमारे को टैंक किससे भरवाना है, तीनों से मिला के भरवाना है। तो यानी कि 9 × 42 अपॉन 14, तो कितना आ गया 27 मिनट, ऑप्शन नंबर डी आएगा, ठीक है। इसका आंसर कितना है आपका, 27 मिनट्स। बस आसान क्वेश्चन था। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें कहता है diameter of pipe A is 3/2 times the diameter of pipe B। A और बी दो पाइप है, इनके डायमीटर का रेशियो निकाल लो। अच्छा, उसका 3/2 टाइम्स है, मतलब इसका डायमीटर अगर 2 है तो इसका कितना है, 3 है, यही तो मतलब है। और अब हर एक क्वेश्चन के अंदर आपको यही लाइन मिलेगी लिखी हुई कि जो इन दोनों पाइप से पानी बाहर निकलता है ना, उसका रेशियो पता है क्या है, वो इनके डायमीटर के या इनके रेडियस के स्क्वायर के इक्वल है, यानी कि वो एफिशिएंसी है। कितनी है बताओ, 3 का स्क्वायर और 2 का स्क्वायर। हर एक क्वेश्चन के अंदर ये लाइन आपको लिखी मिलेगी, ठीक है, इसलिए पढ़ने की बार बार उसको जरूरत है ही नहीं। फिर कहता है A pipe A fill the tank in 8 hours, मतलब ये वाली जो पाइप है ना, ये कितना घंटा लेती है बताओ, 8 घंटे लेती है। तो पाइप बी कितना टाइम लेगी आपसे ये पूछा है। तो बस क्वेश्चन खत्म। आंसर देखो, जिसका आपको टाइम भी दे रखा है और एफिशिएंसी भी दे रखी है, उनको मल्टीप्लाई कर दो 9 × 8। और काम किससे करवाना है, बी से, बी की एफिशिएंसी कितनी है, 4। क्वेश्चन खत्म। देखो ये कितना लेगी, 18 घंटे, और 18 घंटे इस क्वेश्चन का क्या आ गया, आंसर आ गया बस। आप देखो ऐसा ही क्वेश्चन ये है, 3 पाइप है जिनकी आपको रेडियस का रेशियो दे रखा है, ये चाहे रेडियस का रेशियो हो चाहे डायमीटर का हो, अपने को कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। ये किसका रेशियो है, इनकी रेडियस का, यानी कि त्रिज्याओं का अनुपात है ये। फिर कहता है वही इनसे जो पानी बह रहा है वो किसके इक्वल है, स्क्वायर ऑफ the radius, यानी कि एफिशिएंसी, इनका स्क्वायर कर रहा हूं मैं और अब की बार मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ठीक है, ये हो गया। If the thinnest pipe, देखो थिनेस्ट क्या होती है, THINNEST, thin, thin मतलब क्या होता है, पतला, यानी कि सबसे पतली पाइप। अच्छा, पाइप सबसे पतली कौन होती है बताओ, जिसका डायमीटर क्या होता है सबसे कम। सबसे पतली पाइप क्या होती है, जिसका डायमीटर या जिसकी रेडियस क्या होती है सबसे कम होती है, ये तो आपको पता ही है, सबसे कम होती है उसको हम क्या बोलते हैं, थिनेस्ट बोलते हैं। अब आप कहोगे सर फिर जिसकी रेडियस सबसे ज्यादा होती है उसको क्या बोलते हैं, थिकेस्ट, THICK, thick. Thick मतलब क्या होता है, मोटा, मोटाई, थिकेस्ट यानी कि सबसे मोटी पाइप। और सबसे मोटी पाइप कौन सी होती है फिर, जिसका डायमीटर क्या होता है सबसे ज्यादा। तो ये दो वर्ड आपको क्या करने हैं, ध्यान रखने हैं। अब देखो थिनेस्ट, थिनेस्ट का मतलब क्या होता है, सबसे पतली पाइप, और सबसे पतली पाइप यानी कि जिसकी रेडियस सबसे कम है, एक है इसकी रेडियस, ये 42 मिनट में भर सकती है, यानी कि इसको भरने में 42 मिनट लगते हैं। तो तीनों मिलकर will they take to fill the tank together, ये टैंक है, ठीक है, तीनों मिलकर इस टैंक को कितने टाइम में भर पाएंगे ये पूछा है। तो बस जिसकी एफिशिएंसी भी है और जिसका टाइम भी है उनको तो क्या कर दो, मल्टीप्लाई, ताकि पूरे टैंक की कैपेसिटी आ जाएगी। इतना लीटर पानी टैंक के अंदर भरा होगा और तीनों को मिलके भरना है ये, यानी कि 1 + 4 + 9, तो 42/14, तो कितना टाइम लगेगा बताओ, 3 मिनट। तो 3 मिनट के अंदर ये पानी पूरा का पूरा भरा जाएगा, ठीक है। ये इस क्वेश्चन का आंसर है बस। ये भी ऐसा ही क्वेश्चन है, बस इसमें एक नई बात आएगी। 3 पाइप है, ABC तीनों का नाम लिख लो, इनकी रेडियस का रेशियो दे रखा है आपको 1/2, 1 और 3/2। देखो 2 से मल्टीप्लाई कर दो सभी को, क्योंकि रेशियो ही तो है, अगर रेशियो है तो 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये रेडियस का रेशियो आ गया। अब ये कहता है कि वही speed of water flowing in that pipes is 33 litre per minute. देखो ये कहता है ये जो तीनों पाइप है ना, इन तीनों से 1 मिनट के अंदर 33 लीटर पानी बाहर आता है। मतलब कि पाइप ए से 1 मिनट के अंदर 33 लीटर पानी बाहर आता है, पाइप बी से भी और पाइप सी से भी। देखो मैं आपको एक बात यहाँ पे बताता हूँ, जब तीनों पाइप से सेम क्वांटिटी ऑफ पानी बाहर आता है तो आप क्या करोगे, उसको इग्नोर कर दो, उसको क्या कर दो, इग्नोर, उस लाइन का कोई मतलब नहीं है। और अगर ये अलग अलग हो कि पाइप ए से 22 लीटर आता है, पाइप बी से 30 आता है, पाइप सी से 40 आता है, तो फिर उनको उनकी एफिशिएंसी से क्या कर देंगे हम, मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, उसी रेशियो में। अब देखो इस क्वेश्चन में ये नहीं दे रखा कि इसकी जो वाटर फ्लोइंग की जो रेट है वो इसकी रेडियस के स्क्वायर के इक्वल है, चाहे दे रखा हो चाहे ना दे रखा हो, आपको वही मानना है, ठीक है। तो क्या होगा बताओ, एफिशिएंसी का रेशियो इनका 1, 4 और 9, इस 33 को हम क्या कर देंगे, इग्नोर कर देंगे। तो आपको बताना है कि 18 मिनट लगते हैं किसको, थिकेस्ट, ये स्पेलिंग गलत है, इसको सही कर लो, थिकेस्ट। और ज़्यादा प्रॉब्लम है तो हिंदी में पढ़ लेना। क्या है, ये तीनों पाइप इस टंकी को 18 मिनट में भर देंगे तो सबसे बड़े वाला पाइप, हाँ ठीक है, if all 3 Pipes तीनों मिलके 18 मिनट में भरते हैं तो थिकेस्ट यानी कि सबसे मोटा पाइप, सबसे बड़ा पाइप इसको कितने मिनट में भरेगा, यानी कि जिसका डायमीटर क्या है सबसे ज़्यादा या जिसकी रेडियस क्या है सबसे ज़्यादा, इसका निकालना पड़ेगा। आगे आंसर बस आप मेरे को ये बता दो बस टोटल कैपेसिटी कितनी है इस टैंक की, तीनों मिलके इस टैंक को 18 मिनट में भरते हैं, यानी कि 18 तो टाइम और तीनों की कैपेसिटी कितनी, ये है कैपेसिटी। और नीचे क्या होएगा बताओ, किससे भरवाना है अपने को टैंक, इस सबसे मोटे वाले पाइप से, यानी कि इसकी एफिशिएंसी कितनी है 9, ये कितना आ गया 9 2 जा 2 × 14 यानी कि 28 मिनट्स। इस क्वेश्चन का क्या आ जाएगा आपका आंसर। अच्छा क्वेश्चन था, बस इसमें नई बात क्या थी, ये 33 लीटर वाली, इसको क्या कर दो आप, इग्नोर कर दो, इसका कोई मतलब नहीं है क्वेश्चन में।
अब देखो ये क्वेश्चन, इसमें भी वही सेम कहानी है। डायमीटर रेडियस का रेशियो दे रखा है 1, 3/2 और 2, या फिर इसको 2 से क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। ये क्या आ गया, रेडियस का रेशियो आ गया। अच्छा रेडियस के रेशियो का क्या कर दो, स्क्वायर कर दो। स्क्वायर करोगे तो 4, 9 और कितना आ गया अपना 16। यहाँ तक तो कोई भी बच्चे को प्रॉब्लम है नहीं। फिर कहता है if the speed of the water flowing in that pipes is 3 to 1 litre per minute, यानी कि पहले पाइप से 1 मिनट के अंदर 3 लीटर पानी बाहर निकलता है, दूसरे से 2 लीटर, तीसरे से 1 लीटर। तो एफिशिएंसी का रेशियो पता है क्या आएगा, 4 into 9 into 16 into क्या करोगे इंटू में जो इनकी ये अपने को वाटर फ्लोइंग की रेट दे रखी है कितनी, 3 फिर 2 और फिर 1, यानी कि ये आ गया 12 और ये आ गया कितना 18 और ये आ गया 16। आप इसको 2 पे काट दो चाहे, ठीक है। यानी कि ये अब की बार इनकी क्या आ गई, फाइनल एफिशिएंसी आ गई, समझ गए। बस अब क्वेश्चन हो गया पहले जैसा। फिर कहता है if the thickest, thickest ये थिनेस्ट है, ये हिंदी में पढ़ लो, सबसे छोटे वाला पाइप, यानी कि ये स्पेलिंग गलत है, क्या है ये थिनेस्ट, थिनेस्ट का मतलब सबसे पतला पाइप। अच्छा सबसे पतला पाइप कौन होगा, जिसकी रेडियस सबसे कम थी। देखो किसकी रेडियस सबसे कम है यहाँ पे, आपकी एक ही है ना, तो इसके बारे में दे रखा है। इसका टाइम है कितना, 46 मिनट, ये कितना आपका 46 मिनट है। तो बताओ तीनों मिलके ये कितने देर में भर देगी, तो आंसर कितना आएगा बताओ, जिसका टाइम दे रखा है, जिसकी एफिशिएंसी, वो तो टोटल काम हो गया। अब किससे करवाना है ये टोटल काम अपने को, तीनों से, तो तीनों की एफिशिएंसी के सम से क्या कर दो, डिवाइड कर दो। नीचे कितना आ गया 23, ये दो बार कटेगा, 6 दूनी 12, तो 12 मिनट इस पूरे टैंक को भरने में लगेंगे। बस क्वेश्चन खत्म हो गया। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी वैसा ही क्वेश्चन है कुछ। इसमें कहता है 3 पाइप है, ये इनकी क्या दे रखे अपने को, डायमीटर A B C, diameter का रेशियो देख लो 1, ये कितना है आपका 3/2 और ये कितना है 5/4, 4 से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया। अच्छा फिर क्या निकालोगे आप, डायमीटर का स्क्वायर, ये तो निकालना ही निकालना है, ठीक है, इसके बिना तो काम चलेगा ही नहीं। निकाल लिया हमने डायमीटर का स्क्वायर। फिर कहता है the speed of water flowing is 5 kilometre per hour, 3 kilometre and 4 kilometre. देखो पिछले क्वेश्चन में भी था ना, अलग अलग था, 3 2 1। अब इसमें कितना है बताओ, 5, इसको 5 से मल्टीप्लाई करोगे, इसको 3 से और इसको 4 से, तो ये आपकी क्या आ जाएगी पता है, फाइनल एफिशिएंसी आएगी, ठीक है, 80 और ये 108 और ये 100। आप चाहो तो इसको 4 पे क्या कर दो, काट दो, क्योंकि जितना छोटा करोगे कैलकुलेशन को उतना आसान रहेगा। यानी कि ये इनकी क्या आ गई, फाइनल एफिशिएंसी आ गई। बस अब क्वेश्चन खत्म। ये कहता है the smallest diameter pipe, यानी कि ऐसी पाइप जिसका डायमीटर सबसे छोटा है, ये वाली पाइप इस पूरे टैंक को भर सकती है 4 घंटे 12 मिनट में। अच्छा 4 घंटे 12 मिनट में क्या होता है, 252 मिनट होती है ना, यानी कि ये वाली पाइप अगर 252 मिनट में भरती है इस टैंक को, तो तीनों मिला के कितनी देर में भरेंगे। अब तो क्वेश्चन हो गया आसान। देखो 20 गुना में 252 और तीनों मिला के एफिशिएंसी कितनी है बताओ, तीनों की एफिशिएंसी का टोटल ये कितना होगा आपका 25 और 27 52 72, यानी कि 72। अब इसको डिवाइड करोगे तो आंसर आ जाएगा आपका कितना, 4 पे काट दो, ये शायद 18 पे कट रहा है ना, 18 पे काटोगे 18 और 18 चौके 72 और 14 पंजे 70, 70 मिनट के अंदर ये पूरा टैंक आपका भर जाएगा। और यही इस क्वेश्चन का आंसर है। इस क्वेश्चन में देखो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, बच्चों वाला क्वेश्चन, देखते ही आप समझ जाओगे। कहता है एक टैप को 36 घंटे एक्स्ट्रा लगते हैं किसी टैंक को भरने में, क्यों? क्योंकि उसके साथ एक लीकेज भी काम कर रहा है और इक्विवेलेंट है वो to the half of its inflow. Inflow का मतलब जो देखो दो पाइप है, एक तो इनलेट पाइप है और एक क्या है, आउटलेट पाइप है। कहता है अगर इनलेट पाइप अकेला काम करता तो उसको 36 घंटे कम लगते, लेकिन अब इनलेट के साथ साथ एक आउटलेट भी, एक बाहर निकालने वाला पाइप भी काम कर रहा है, जिसकी वजह से उसको 36 घंटे पहले से ज़्यादा लग गए। अच्छा, जो आउटलेट है ना, देखो उसकी एफिशिएंसी क्या होगी, हमेशा ही इनलेट से कम। क्यों? अगर आउटलेट की एफिशिएंसी ज़्यादा होगी तो फिर टैंक तो कभी भरेगा ही नहीं, है ना। तो इसलिए टैंक भरा गया है, इसका मतलब इनलेट की एफिशिएंसी ज़्यादा है, आउटलेट की कम। कितनी है इनलेट की एफिशिएंसी? इससे डबल है, क्योंकि आउटलेट की एफिशिएंसी उसकी क्या है, आधी। तो मैं एक पाइप को ए नाम देता हूँ, एक को एल नाम देता हूँ, ठीक है। ए और एल, एल का मतलब यहाँ पे क्या है, ये लीक है। तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे एफिशिएंसी का रेशियो, एफिशिएंसी इसकी 2 है तो इसकी कितनी है, 1, और वो भी क्या, माइनस में। क्यों? क्योंकि ये क्या है, लीक है। तो आप मेरे को ये बताओ, अगर एफिशिएंसी ये है तो इसको 36 मिनट एक्स्ट्रा लगते हैं, 36 घंटे एक्स्ट्रा लगते हैं, तो बताओ जो इनलेट पाइप अकेला है वो कितनी देर में भर देता? आप बस मेरे को ये बता दो इनकी एफिशिएंसी का रेशियो कितना होएगा, रेशियो ऑफ एफिशिएंसी, एक ओल्ड और एक न्यू, यानी कि ओल्ड केस में सिर्फ ए पाइप काम करता तो उसकी एफिशिएंसी कितनी थी बताओ, तो नए केस में ए तो काम करे ही करेगा, साथ में लीक भी काम करेगा, तो यानी कि 2 में से 1 कम होएगी, ये हो गया। एफिशिएंसी का रेशियो अगर 2:1 है तो टाइम का रेशियो कितना हो गया, 1:2, यानी कि पहले अगर 1 घंटा लगता था तो अब 2 लग रहे हैं, 1 का फर्क आ गया, और ये 1 का फर्क कितने के इक्वल है, 36 घंटे के इक्वल है। तो मतलब कि ये अकेला इस टैंक को 36 घंटे में भर सकता था, और यही इस क्वेश्चन का क्या है, आंसर है। तो आंसर क्या आ गया इस क्वेश्चन का, 36 आवर्स। अब मैं आपको बताता हूं कि इस क्वेश्चन को आप ओरली कैसे कर सकते थे बिना कुछ लिखे। देखो आप मान लो बड़े हो, आप 2 भाई हो, आप दो भाई हो, एक ए, एक का नाम ए, एक का नाम बी। ये जो है ना भाई आपका काम बिगाड़ने वाला है, ये क्या है, आपका काम बिगाड़ने वाला है और आप काम को करने वाले हो। और आपके साथ ये जो आपका भाई आया है ना, इसकी एफिशिएंसी आपसे कम है, ठीक है। क्या है आपकी इसकी एफिशिएंसी कम है, यानी कि आप मान लो 2 लीटर पानी भरते हो 1 मिनट में, तो ये 1 लीटर पानी बाहर निकाल देता है। तो आप मेरे को ये बताओ, आप पहले 2 भर पाते थे, भरो तो अब भी गए, लेकिन अब 2 में से 1 कम होएगा, 1 भरोगे, यानी कि आपकी एफिशिएंसी पहले से क्या होगी, आधी होगी। पहले से आधी होगी तो टाइम क्या लगेगा, पहले से डबल लगेगा, यानी कि जितना टाइम पहले लगता था उतना ही टाइम अब ज़्यादा लगेगा। मतलब पहले अगर मान लो आपका 8 घंटे लगता था, तो अब 8 घंटे क्या लगेंगे आपके ज़्यादा। क्यों? क्योंकि टाइम डबल हो गया। डबल हो गया तो मतलब 8 से कितना हो गया, 16। 8 से 16 हो गया तो मतलब 8 घंटे अगर पहले लगता था, 8 ज़्यादा लग रहा है, और यहाँ पे कितना ज़्यादा लग रहा है, 36। यहाँ पे मैं कह रहा हूँ 36 घंटे अगर ज़्यादा लग रहा है तो पहले आपको 36 घंटे ही लगते होंगे, है ना। और यही तो आपसे पूछा है कि अकेला जो इनलेट पाइप है वो इसको कितने टाइम में भर सकता है, 36 घंटे में। तो आप देख के आंसर बता सकते हो कि अगर आउटलेट की एफिशिएंसी आपसे आती है ना, तो जितना टाइम ज़्यादा लगता है इनलेट उतने ही टाइम में अकेला उस टैंक को भर सकता है। मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये थे आज के लेक्चर के कुछ अच्छे मिसलेनियस क्वेश्चन, जिसमें डायमीटर और रेडियस के ऊपर जितने भी तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं या आज तक पूछे गए हैं, सब हमने डिस्कस कर लिए एक एक क्वेश्चन, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय, जय हिंद।